नमस्कार दोस्तों, भूपेंद्र सिंह आप सभी का फिर से एग्जाम ग्रुप स्वागत है। दोस्तों 16 सितंबर हो चुकी है और 16 सितंबर के हम आपके सामने बहुत बड़ी अपडेट लेकर आए हैं कि सुप्रीम कोर्ट में उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस गणित और विज्ञान शिक्षक भर्ती की याचिका खारिज, डिग्री कॉलेज में रिक्त पदों पर भर्ती का भर्ती याचिका हुई भी खारिज और पाँच वर्ष संविदा प्रस्ताव पर कर्मचारी भड़के और जनता का विरोध प्रदर्शन शुरू। दोस्तों इन सभी न्यूज की डिस्कस इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के सामने लेकर आया हूं। आशा करता हूं कि आप सभी को यह वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी और जो भाई चैनल पर नए हैं प्लीज़ वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि जो पल पल की अपडेट होती है वो भी हम आप सभी के सामने अवश्य ही लेकर आते हैं। दोस्तों चलते हैं न्यूज़ की तरफ। आप सबको दिखा चलें कि पाँच वर्षीय संविदा प्रस्ताव पर कर्मचारी भड़के। आप सब जानते हैं कि सरकार ने इस समय पाँच वर्ष का कर्मचारी संविदा प्रस्ताव लागू लागू कर दिया गया है और इस पर चारों तरफ विरोध प्रदर्शन शुरू हो चुका है। आज दिखाते हैं क्या कि कर्मचारी, शिक्षक अधिकारी एवं पेंशन अधिकारी मंच ने सरकार सरकारी नौकरी की शुरुआत में पाँच वर्ष की संविदा प्रस्ताव पर आक्रोश जाहिर करते हुए कहा है कि सरकार निरंतर ऐसे कदम उठा रही है जिससे कर्मचारी शिक्षक वर्ग को आर्थिक और मानसिक पीड़ा का सामना करना पड़ रहा है। और मंच की ओर से मंगलवार को जारी बयान में कहा गया कि कर्मचारी की कर्मचारी शिक्षक समाज को नकारा घोषित कर सरकार कर्मचारी शिक्षक वर्ग की सामाजिक प्रतिष्ठा में खिलवाड़ कर रही है और ऊर्जा सहित कई विभागों को निजीकरण की ओर ले जाया जा रहा है। इस तरह से दमात्मक कदम उठा रही है। कर्मचारी व शिक्षक नेताओं ने सरकार के मनमाने रवैये के खिलाफ अक्टूबर में विधानसभा घेराव को लेकर प्रस्ताव आंदोलन का निर्णय किया गया। इस बारे में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान सुशील त्रिपाठी, हरि किशोर, डॉक्टर दिनेश चंद्र शर्मा, अन्य आदि जो महत्वपूर्ण युवा हैं उन्होंने सुझाव रखे और मंच के नेताओं ने कहा कि सरकारी नौकरी की शुरुआत में पाँच वर्ष की संविदा के प्रस्ताव पर बेरोजगार बेरोजगारों में डर और उड़ीपन जैसी प्रभाव रोजगार मिलने से पहले ही उत्पन्न हो जाएंगी। और अगले माह क्या करेंगे कि वो शिक्षक और जितने कर्मचारी गण हैं विधानसभा का घेराव करेंगे। और वहीं बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट की कि सुप्रीम कोर्ट में उनतालीस हज़ार तीन सौ चौंतीस गणित और विज्ञान शिक्षक भर्ती मामले में पंद्रह सितंबर को हुई सुनवाई का विस्तृत सार और याचिका हुई खारिज। कि सभी प्रोफेशनल साथियों को अनिल राजभर का नमस्कार कि आज प्रोफेशनल कंटेम्प्ट केस खारिज हो गया। नियुक्ति के पाँच साल बाद तक विरोध वेद शिक्षकों किसी न किसी केस में फंसा कर परेशान करते रहे, किंतु बिगाड़ा कुछ न पाए। चयन सूची के स्थान न पाने के कारण याचिकाकर्ता याची लाभ चाहते थे, किंतु उन्हें याची लाभ न मिल सका। साथियों अपना केस बारह पाँच पर शुरू हुआ और बारह पैंतालीस तक चला। विरोधियों विरोधी लोगों लोगों की तरफ से पांच एडवोकेट किए गए। सभी ने कोर्ट में शैक्षिक योग्यता विज्ञान स्नातक बताकर गुमराह करना चाहा, किंतु जज सामने नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी आठ एट टू रूल को पढ़ने को कहा, जिसमें कहा गया था कि किसी भी विधि द्वारा स्थापित विश्वविद्यालय से स्नातक या समकक्ष उपाधि जिसमें गणित या विज्ञान विषय पढ़ा हो, जबकि विरोधी के वकील इसके बीएससी विज्ञान या बीएससी गणित बताकर गुमराह करते रहे। फिर जज साहब ने ओम ओमकार सिंह केस के पैरा नौ को पढ़ने को बोला कि स्नातक की उपाधि गणित या विज्ञान विषय के चेक करने को कहा, किंतु विरोधी की तरफ़ से बार बार बीएससी की उपाधि बताने का प्रयास किया गया। तब की बात नहीं बनी जब जज साहब ने गोल्डन ऑफ़ इंटरेक्शन की पर अड़ गए तो आप लोग सर्विस रूल को गलत समझ रहे हो, तो इतने कहते हो बीएससी नहीं लिखा है। फिर विरोधी वकील B pharma, BA, BA, BCA और एजी होम साइंस को खारिज हुए पुराने आदेश दिखाकर इन डिग्री धारकों को अवैध बताया और ये बताकर उन्हें बैक डोर से एंट्री ले ली भर्ती में कि जज साहब नहीं माना। उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट ने जो ऑर्डर हुआ है कि किन परिस्थितियों में मुझे पता नहीं कि सुप्रीम कोर्ट में 16 जुलाई 2019 का आदेश प्रोफेशनल इन पदों में के पक्ष में हुआ है। आज की तारीख में यही ऑर्डर फाइनल है। यदि आप इस ऑर्डर को आपत्ति है तो रिव्यू क्यों नहीं किया, इसमें कुछ समय नहीं हो सकता और ये लोग पूर्णतः वैध हैं पाँच साल में नियुक्ति के लिए कहते हुए, और उन्होंने याचिका को खारिज में कर दिया। और वहीं बात करें डिग्री कॉलेज में रिक्त पदों पर भर्ती की याचिका भी खारिज के इलाहाबाद हाईकोर्ट ने प्रदेश के राजकीय सहायता प्राप्त डिग्री कॉलेजों में सहायक प्रोफेसर के चार हजार रिक्त पदों को भरने की मांग में दाखिल याचिका खारिज कर दी है। कोर्ट ने कहा कि योग्यता हासिल होने के आधार पर किसी को रिक्त पदों पर चयनित होने या नियुक्ति पाने का विविध अधिकार नहीं मिल जाता। यह नियोजक पर वह रिक्त पदों का रवैया नहीं भर सकते। और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला देते हुए याचिका पर हस्तक्षेप करने से इनकार कर दिया गया। यह आदेश न्यायमूर्ति विवेक अग्रवाल ने सौरभ कुमार सिंह व अन्य की याचिका पर दिया। आयोग की तरफ से अधिवक्ता कृष्ण जी शुक्ला ने बहस की और याचिका में कहा गया कि डिग्री कॉलेजों में पिछले पाँच वर्ष से सहायक प्रोफेसर की भर्ती नहीं निकाली है, जिसमें चार हज़ार रिक्त पद हैं और यानी याची पीएचडी और राष्ट्रीय दक्षता परीक्षा पास हैं और सहायक प्रोफेसर पद पर चयनित होने की आयता रखते हैं। मांग की गई। आयोग ने हर साल भर्ती निकालने में और रिक्त भरने का निर्देश भी दिया। और वहीं बात करते हैं डिग्री कॉलेज खुद तय कर सकेंगे पाठ्यक्रम और परीक्षा का पैटर्न, कि जब डिग्री कॉलेज खुद अपना पाठ्यक्रम परीक्षा पैटर्न तैयार कर सकेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा डिग्री कॉलेज को स्वायत्तता देने पर जोर दिया जाएगा। नई शिक्षा नीति 2020 के तहत इसके लिए पंद्रह वर्ष पुराने कॉलेज पात्र होंगे। और प्रदेश में उच्च शिक्षा विभाग में कुल सात हज़ार एक सौ तिरासी कॉलेजों में यह शर्त पूरी करने वाले कॉलेजों की खासी संख्या है। वहीं विश्वविद्यालय से अधिकतम तीन सौ कॉलेजों ही संबंध रह गए हैं। एक कॉलेज में तीन हज़ार से ज़्यादा विद्यार्थी नहीं पढ़ा सकेंगे, पढ़ सकेंगे। और कानपुर के छात्र साहू जी महाराज विश्वविद्यालय, आगरा विश्वविद्यालय और अन्य सहित विश्वविद्यालयों में काफ़ी ज़्यादा कॉलेज संबंध है। वहीं पूरे देश में सात सौ सैंतालीस कॉलेज स्वायत्तता है। वहीं प्रदेश में सिर्फ़ नौ कॉलेज ही अभी तक स्वायत्तता हासिल कर चुके हैं। दोस्तों, ये थी न्यूज़ जो हम आपके सामने लेकर आए और जो भाई बहन चैनल पर नए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने अन्य दोस्तों को भी शेयर करें, क्योंकि जो पल पल की अपडेट होती है वो भी हम आप सभी के सामने अवश्य ही लेकर आते हैं। थैंक यू तो धन्यवाद वॉचिंग माय वीडियो.